Hello kids, welcome to Hindi class. Kids, today we will do Chandrabindu. आज हम करेंगे चंद्रबिंदु। चंद्रबिंदु को अनुनासिक बोलते हैं और अनुनासिक शब्दों की आवाज़ नाक और मुंह दोनों से आती है। आपने अनुस्वार शब्द किए हैं, अनुस्वार की आवाज़ सिर्फ नाक से आती है, लेकिन अनुनासिक शब्दों की आवाज़ नाक और मुंह दोनों से आती है। तो चंद्रबिंदु हम कैसे बनाते हैं? हम वर्ण के ऊपर आधा चंद्रमा और उसके बीच में एक छोटी सी बिंदी लगाते हैं, उसको बोलते हैं चंद्रबिंदु या अनुनासिक। जब हम चंद्रबिंदु का उच्चारण करते हैं तो हमारे नाक और मुंह से अण की आवाज़ आती है। आज आप ध्यान से वर्णों के उच्चारण को सुनोगे, समझोगे और घर में इनका पठन अभ्यास करोगे। तो अनुनासिक शब्द में पहला है गा, अंग की मात्रा, सॉरी चंद्रबिंदु की मात्रा व, गांव, अ चंद्रबिंदु गु ठी अंगूठी, चा चंद्रबिंदु द चांद। अगर आप चंद्रबिंदु में बिंदी नहीं लगाओ, सिर्फ चांद ही बनाओ तो वो आगत स्वर बन जाते हैं और उनका उच्चारण बदल जाता है। अगर आप चांद में सिर्फ चंद्रबिंदु लगाओगे और बिंदी बीच में नहीं लगाओगे तो वो चांद बन जाएगा, चांद नहीं बनेगा, अण की आवाज़ नहीं आएगी, सिर्फ आ की आवाज़ के साथ खत्म हो जाएगा। आगत स्वर जो हमने अंग्रेजी भाषा से शब्द लिए हैं उनके साथ लगता है, जैसे हॉल, मॉल, शॉप, उनमें आगत स्वर लगता है, लेकिन चंद्रबिंदु में आधा चंद्रमा और छोटी सी बीच में एक बिंदी लगती है। आ चंद्रबिंदी ख आंख, हूँ मतलब मैं हूँ, सूंड हाथी की सूंड, मुंह जहां से आप खाना खाते हो, गेहूं गेहूं जिससे आटा पिसवाते हैं, ऊंट एक जानवर होता है, पूंछ जैसे कुत्ते की पूंछ, बिल्ली की पूंछ, कहाँ पूछते हैं ना कहाँ जा रहे हो, जब हम प्रश्न करते हैं तो वहां हम लगाते हैं कहाँ, टांग, पाँव, पांच, पांच मतलब फाइव, सांस, सांस, सांस लेना छोड़ना, ऊंचा, हंसना, आंगन, मांगना, बांधना, आंवला, पांचवा, चांदनी। आंवला एक फल होता है, पांचवा मतलब फिफ्थ, चांदनी चांद की रोशनी, चांदनी, झोंपड़ियाँ, झोंपड़ी एक और बहुत सारी होंगी तो झोंपड़ियाँ, सहेलियाँ, सहेली होगी तो एक और बहुत सारी होंगी तो सहेलियाँ। लकड़ियाँ लक, एक होगी तो लकड़ी और पूरा अगर गट्ठर होगा तो लकड़ियाँ। हंसमुख हंसमुख मतलब जो हमेशा खुश रहता है, हंसता रहता है। आंगनबाड़ी आंगनबाड़ी, अब जैसे आंगनबाड़ी में बच्चे छोटे छोटे बच्चे स्कूल जाते हैं, आंगनबाड़ी उसको बोलते हैं। तो जैसे जैसे आप इन शब्दों का उच्चारण करते जाओगे वैसे वैसे आपको इनके उच्चारण के अंतर का पता लगता जाएगा। अनुस्वार में जब हम कोई शब्द बोलते हैं, जैसे हमने अनुस्वार में शब्द बोला मंगल, तो म और ग के बीच में चंद्रबिंदी है, तो ग जो है वो क की लाइन में आता है, क ख ग घ ड़। तो यहाँ पे क अ की आवाज आती है जो क ख ग घ य, तो मंगल। ऐसे ही संतरा, त की लाइन में सबसे लास्ट में त थ द ध न, तो आधा न लगता है। जो भी उस जहां भी चंद्रबिंदु लगता है और उससे जो अगला वर्ण होता है वो व्यंजन देखना है, और जो लास्ट वाला वर्ण होता है वो उसका आधा आता है। जैसे स आधा न त रा, अगर आप इसमें आधा न भी लिखोगे तो वो भी ठीक होगा, और अगर आप चंद्र अंग की बिंदी लगाओगे वो भी ठीक होगा। संतरा, ऐसे ही रंगीला, तो इसमें अंग अंग क ख ग घ अ अ की आवाज आती है, रंगीला। गंदा, तो त थ द ध न, इसमें आधा न आएगा। और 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 मैं आपको बताती हूँ कोई ऐसा मंगल, य म न ग, इसमें भी यहाँ की आवाज आएगी। तो इस तरह से जब आप अंग की मात्रा और चंद्रबिंदु की मात्रा करोगे तो उनके उच्चारण की विविधता से आपको समझ में आएगा। अंग में, अंग के शब्दों में नाक से आवाज आएगी, अनुस्वार में और अनुनासिक में नाक और मुंह से। तो आज आप इसका पठन अभ्यास करोगे। Okay, bye bye kids, take care.